वीडियो को देखने से पहले चैनल को subscribe करना ना भूलें और bell icon को ज़रूर दबा दें फ्यूचर में और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप Instagram मेरी तरह ही बहुत चलाते हैं तो आपने ज़रूर ही आज तक किसी ना किसी को तो ब्लॉक किया ही होगा। वैसे तो हम बहुत ही आसानी से अपनी ब्लॉक लिस्ट में जाकर ब्लॉक किए हुए इंसान को कभी भी UNBLOCK कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मुश्किल तब आती है जब वो सामने वाला इंसान भी हमें उल्टा ब्लॉक कर दे। ऐसे में हम जब अपनी ब्लॉक लिस्ट खोलते हैं तो वहाँ पर उस इंसान को UNBLOCK करने के लिए उसकी यूज़र आईडी खुलती ही नहीं है, बल्कि वहाँ पर यूज़र not found लिख कर आ जाता है और हम चाहे कितनी भी कोशिश कर ले हमें वो आईडी ही नहीं मिलेगी तो हम उसको UNBLOCK कैसे करेंगे। तो दोस्तों, अगर अब आपकी उस इंसान से सुलह हो गई है और अब आप एक दूसरे को UNBLOCK करना चाहते हैं लेकिन दोनों ही नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आप दोनों ने एक दूसरे को ब्लॉक किया हुआ था, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक, share और subscribe करना मत भूलिएगा। दोस्तों, हम सेटिंग्स में जाके, प्राइवेसी में जाके blocked अकाउंट्स खोल लेंगे और ये मेरी ब्लॉक लिस्ट आ गई है आपके सामने, आप देख सकते हैं। यहाँ पर अकाउंट दिख तो रहा है मुझे जो blocked है और जिसे मैं UNBLOCK करना चाहती हूँ, लेकिन जब उसे टच करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यूज़र not found लिख कर आ रहा है। अब क्या करें
अब कैसे होगा?
दोस्तों, अब ऐसी सिचुएशन में हमें यह अकाउंट दिख तो रहा है लेकिन हम इसे UNBLOCK नहीं कर सकते हैं और हमें अपनी ब्लॉकिंग लिस्ट में ये हमेशा दिखता रहेगा और ये डीपी भी दिखती रहेगी। तो अगर आप इरिटेट हो चुके हैं किसी की डीपी अपनी ब्लॉक लिस्ट में देखते देखते और आप इसे हटा देना चाहते हैं किसी भी कीमत पे, तो नेक्स्ट स्टेप्स को फॉलो करते रहें। तो दोस्तों, हमें बस सिंपल सी चीज़ ये करनी है कि हमें ये जो अकाउंट है इसका यूज़र नेम एग्जैक्टली बिल्कुल सेम देख लेना है कि क्या है एग्जैक्टली इसका यूज़र नेम, जैसे यहाँ पर how to है। और फिर हमें किसी भी रैंडम से पोस्ट पर जाना है, उसके कमेंट सेक्शन में जाना है और कमेंट्स खोल के यही यूज़र नेम बिल्कुल सेम वैसा ही लिख देना है, एग्जैक्ट वर्ड बाय वर्ड। दोस्तों गौर करें, अगर आपका यूज़र नेम गलत होगा तो ये ट्रिक नहीं काम करेगी, इसलिए आपको यूज़र नेम बिल्कुल सही सही लिखना है। यहाँ मैं यूज़र नेम लिख लेती हूँ बिल्कुल सही सही जैसा मुझे लिखना है, स्पेलिंग बाय स्पेलिंग। और दोस्तों यूज़र नेम को लिखने के बाद आपको इसे पोस्ट करना होगा। अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि वो नाम यहाँ पर पोस्ट नहीं होगा, इसलिए आप एडिट कमेंट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखिए वो नाम पोस्ट नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी आप blocked हैं, लेकिन फिर भी आपको लिंक मिल जाएगी जिसे टच करके ये देखिए आपको अकाउंट आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप UNBLOCK पर टच करेंगे और बहुत ही आसानी से ये अकाउंट आपका UNBLOCK हो गया है। तो दोस्तों ये मैं आपको दिखा देती हूँ। सेटिंग्स में प्राइवेसी में जाकर blocked अकाउंट्स की लिस्ट में ये मेरी blocked अकाउंट की लिस्ट खाली हो गई है और वो अकाउंट हमने सक्सेसफुली UNBLOCK कर दिया है।